हेलो दोस्तों, नमस्कार। जितने भी EPS 95 pension धारक हैं, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, एक बात मैं आपको बोलूं कि एक पोस्ट है हमारे सामने, उस पोस्ट का मैं व्याख्या करने से पहले आप लोगों के साथ में एक प्रश्न जो है EPS 95 pension धारकों का, जो ईपीएफओ के ऊपर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाता है कि क्या EPS 95 pension धारक भिखारी हैं, क्या वो अपनी pension, अपना अधिकार, अपना हक नहीं मांग रहे हैं, बल्कि भीख मांग रहे हैं आपके सामने? क्या EPS 95 pension धारक इतने दयनीय अवस्था में जी रहे हैं, क्या ईपीएफओ को दिखाई नहीं दे रहा है उनकी समस्याएं? एक समय था कि जब ईपीएफओ ने EPS 95 pension धारकों को बीस हज़ार रुपये तक pension राशि देने की बात कही थी। अगर यूँ कहें कि सत्ताईस हज़ार रुपये तक की pension राशि देने की बात कही गई थी तो अभी गलत नहीं होगा। तो आइए दोस्तों, हम लोग यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं कि इस पोस्ट में क्या लिखा गया है और किन किन बातों का उल्लेख है जहाँ पे ईपीएफओ के द्वारा गलतियाँ की जा रही हैं, ईपीएफओ के द्वारा गलती की जा रही है और किस प्रकार से EPS 95 pension धारक pension लाभ के दायरे में आ सकते हैं। इसी के ऊपर थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे इसी वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल की घंटी को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारे जब भी EPS 95 pension से संबंधित कोई भी जानकारी साझा की जाए तो उसकी, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है, ईपीएफओ जब pension स्कीम ले आई तो जितने भी उसके मेंबर थे, अपने मेंबर को बनाने के लिए एक झूठी खबर क्यों फैलाया गया, पेपरों के माध्यम से, दैनिक पेपर के माध्यम से ऐसी झूठी खबर क्यों फैलाई गई, जिसमें ऐसा क्यों कहा गया कि राज्य सरकार के कर्मचारियों से भी ज़्यादा pension इस स्कीम में दाखिल होने पे मिलेगा। अगर आप इस स्कीम में दाखिल होते हैं तो आपको राज्य सरकार के कर्मचारियों से भी ज़्यादा की pension राशि दी जाएगी। ऐसी झूठी खबर क्यों ईपीएफओ ने फैलाई? उसके आगे उनका जो दूसरा प्रश्न है कि ऐसी झूठी खबर फैलाने, अपने मेंबर साथियों के साथ में चीटिंग करने, धोखा देने क्यों दिया गया, इस प्रकार से क्यों ऐसा किया गया। आगे उन्होंने बोला कि pension गिनने का तरीके क्यों बार-बार बदले जा रहे हैं और इन तरीकों को कौन बदलवा रहा है, किसके कहने से ये तरीके बदले जा रहे हैं। स्कीम की शुरुआत जब जो फाइनल तारीख थी और उस तरीके से फाइनल तरीके से किए गए थे, उसमें बदलने को और किसको लाभ पहुंचाने पहुंचाए इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए कि किस प्रकार से बदलने की कोशिश की गई है, किस प्रकार से EPS 95 pension धारकों को लाभ नहीं पहुंचाया गया, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। आगे उन्होंने लिखा है कि अगर शुरू के फाइनल किए हुए तरीके से pension की गिनती की जाए तो सभी EPS 95 pension धारकों को बीस हज़ार रुपये तक पैसा मिलता है, तो चुपचाप वह रकम चुकानी चाहिए। ईपीएफओ को चुपचाप वही रकम देनी चाहिए जिससे बीस हज़ार रुपये EPS 95 pension धारकों को pension की राशि मिलनी चाहिए। ईपीएफओ ने अपने लाभ के लिए pension गिनने का तरीकों को बदल दिया, ऐसा क्यों किया? क्यों ईपीएफओ ने अपने लाभ के चक्कर में जो बीस हज़ार रुपये जिस हिसाब से जो एक कैलकुलेशन बना था जिससे कि ये सभी EPS 95 pension धारकों को बीस हज़ार रुपये तक की pension लाभ मिलती है, तो ईपीएफओ ने उसको क्यों बदल दिया? एनएससी की ये राष्ट्रीय संघर्ष समिति को इसका सत्यापन करना चाहिए, कोर्ट में अपील करनी चाहिए, क्योंकि और कुछ नहीं, इन ईपीएफओ वालों ने पेंशनरों को भिखारी समझ के रखा है। तो क्या ईपीएफओ ईपीएफओ की तरफ से जो EPS 95 pension धारक हैं, क्या उनको भिखारी समझा जा रहा है कि उन्हें एक समय बीस हज़ार रुपये, आज जो तो दो हज़ार भी pension की राशि नहीं दी जा रही है, लगभग दो से तीन हज़ार रुपये तक की pension राशि उनको दी जाती है, अठारह सौ रुपये एवरेज। तो ये माननीय महेंद्र परमार जी के माध्यम से यह पोस्ट किया गया है, उनके माध्यम से यह पोस्ट लिखी गई है। मेरे हिसाब से उनके बहुत सारे प्रश्न हैं जो ईपीएफओ के साथ में पूछे जा रहे हैं और राष्ट्रीय संघर्ष समिति को भी इसका सत्यापन करना चाहिए। उन्होंने, उनका कहना ऐसा है वो भी EPS 95 pension धारक होंगे, इसीलिए उन्होंने क्या कह रहे हैं। तो जितने भी हमारे EPS 95 pension धारक हैं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और साथ ही साथ में इसका जवाब हमारे कमेंट बॉक्स जो ओपन है, कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं। मैं उस कमेंट बॉक्स को भी आगे चल के उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, जिसका भी मुझे अच्छा लगेगा। फिलहाल दोस्तों आज के बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।